ओके, तो नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं, that is unit vector. Unit vector क्या होता है? यहाँ पर मैंने इंपॉर्टेंट लिखा है क्योंकि ये अब जितना भी हम वेक्टर पढ़ेंगे हमें यूनिट वेक्टर की उसके लिए बहुत जरूरत पड़ेगी। नाम से पता चल रहा है, सबसे पहले यूनिट वेक्टर, यूनिट का मतलब वन, एक ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन हो। तो अगर डेफिनेशन की बात करें तो बिल्कुल सिंपल है, नाम से पता चल रहा है, the vector having magnitude, the vector having magnitude equal to 1, जिसका यूनिट मैग्नीट्यूड हो, तो vector having magnitude equals to 1 is defined as unit vector. अगला पॉइंट, अगर मैं यूनिट वेक्टर को डिफाइन करने की बात करूं तो यूनिट वेक्टर को हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं? ये अगर ए कैप, इसको हम बोलते हैं कैप, तो किसी भी वेक्टर के ऊपर अगर इस तरह का साइन आ जाए तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? यूनिट वेक्टर को। तो ये है ए कैप, यानी मैं बोल सकता हूं that is a unit vector. और ये कौन से वेक्टर का यूनिट वेक्टर है? ए वेक्टर का। अच्छा, किसी भी चीज को यूनिट बनाना है तो हम कैसे करते हैं? सपोज मैं आपसे बोलूं कि मुझे थ्री को यूनिट बनाना है, वन बनाना है, तो आप क्या करोगे? थ्री से डिवाइड कर दोगे। फाइव को वन बनाना है तो फाइव से डिवाइड कर दोगे। तो किसी भी चीज को अगर मुझे यूनिट बनाना है तो मैं उसी के मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर देता हूं। जैसे टू को टू से डिवाइड कर दो, वन हो जाएगा। तो अगर मुझे किसी भी वेक्टर को यूनिट वेक्टर में कन्वर्ट करना है तो मुझे उस वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करना पड़ेगा। यानी अगर मैं आपसे बोल रहा हूं कि unit vector of A vector, तो ये क्या होगा? ए वेक्टर को उसके मैग्नीट्यूड से क्या करना पड़ेगा? डिवाइड करना पड़ेगा। दोबारा से बता रहा हूं, किसी भी वेक्टर को अगर आपको यूनिट वेक्टर बनाना है, यूनिट यानी उसका मैग्नीट्यूड कितना करना है? वन, तो मैग्नीट्यूड वन कैसे होगा भाई? आप क्या करोगे? उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दोगे। तो A cap that is unit vector, that is unit vector of A vector, कैसे निकाला? That is equals to vector A, और ये क्या है? ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? That is magnitude of A vector, that is magnitude of A vector. तो बिल्कुल सिंपल सा है, हमें कैसे पता चलेगा कि यूनिट वेक्टर दे रखा है, ऊपर कैसा साइन होगा, कैप। तो हम बोल सकते हैं A cap that is unit vector of A vector is equal to क्या होगा, that is A vector upon magnitude of A. तो इसको हम क्या बोलते हैं, that is unit vector. तो यूनिट वेक्टर को हम इस तरह से डिफाइन करते हैं। तो यानी कोई भी यूनिट वेक्टर हो, जितने भी यूनिट वेक्टर है, सबका मैग्नीट्यूड तो हमेशा क्या होगा, वन होगा। तो हमें उससे क्या मिल सकती है, हमें डायरेक्शंस मिल सकती हैं, क्योंकि वेक्टर के पास दो ही चीजें होती हैं, एक होता है मैग्नीट्यूड और एक होती है डायरेक्शंस। अगर मुझे मैग्नीट्यूड पता है तो सिर्फ मुझे क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, डायरेक्शन। या फिर ऐसे भी बोल सकता हूं कि अगर आपने मुझे यूनिट वेक्टर दे दिया तो मेरे को पता है मैग्नीट्यूड तो हमेशा उसका कितना होगा, वन। मैं वहां से उसकी डायरेक्शन कैलकुलेट कर सकता हूं, मैं निकाल सकता हूं कि वो वेक्टर किस डायरेक्शन में होगा। अब आते हैं इसके एप्लीकेशन पर। एप्लीकेशन बिल्कुल आसान है। जैसे एक बिल्कुल सिंपल सी चीज लेता हूं मैं कि अगर मान लो एक्सिस की बात करते हैं, सबसे पहले एक्सिस, हम तीन एक्सिस लेते हैं। First three perpendicular lines, one this is X axis, this is Y axis and this is Z axis. और जो तीनों परपेंडिकुलर एक्सिस जिस पॉइंट पर मिलती है हम उसको ओरिजिन बोलते हैं। तो अगर ये एक्स एक्सिस है, यानी अगर मैं इस डायरेक्शन में जा रहा हूं तो मैंने इसको बोल दिया सपोज ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, तो अगर मैं इसमें गया तो कितना हो गया, नेगेटिव एक्स एक्सिस। तो अगर ये एक्स एक्सिस है, इसके परपेंडिकुलर लाइन, इसको हमने बोल दिया वाई, और ये वाली एक्सिस ये हो गई Z. Again this is X, this is Y, तो ये क्या हो गया, जेड हो गया। और ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या कहलाएगा, ओरिजिन कहलाएगा। तो अगर मैं आपसे बोलता कि भाई मैं एक्स एक्सिस की तरफ, सपोज मान लो मैंने यहां से चालू किया और मैं एक्स एक्सिस की तरफ जा रहा हूं टू मीटर पर सेकेंड से, मेरी स्पीड है, मैं ऐसे भाग रहा हूं टू मीटर पर सेकेंड से, तो आप क्या लिखोगे? अगर मैं आपसे पूछूं बताओ भाई मेरी वेलोसिटी क्या होगी, तो आप बोलोगे सर आपकी वेलोसिटी, वेलोसिटी होगी two metre per second towards positive X axis, ये लिखोगे। अगर मैं पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जा रहा हूं टू मीटर पर सेकेंड से और मैंने आपसे पूछा बताओ मेरी वेलोसिटी, क्योंकि वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो आप बोलोगे सर मैग्नीट्यूड तो है टू मीटर पर सेकंड, दो मीटर पर सेकंड से भाग रहे हो और पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जा रहे हो, क्योंकि डायरेक्शन भी बतानी पड़ेगी ना, तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस। तो मैं बार बार तो ये नहीं लिख सकता कि अगर मैं वाई एक्सिस की तरफ जा रहा हूं या मैं किसी भी आर्बिट्रेरी डायरेक्शन में, हो सकता है मैं ऐसे जा रहा हूं, तो कैसे लिखोगे? तो हमें कुछ पर्टिकुलर नोटेशन की जरूरत होती है। तो हम क्या करते हैं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जो यूनिट वेक्टर होता है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के लिए हम यूनिट वेक्टर एज्यूम करते हैं आई कैप, पॉजिटिव वाई एक्सिस के लिए यूनिट वेक्टर होता है जे कैप, और पॉजिटिव जेड एक्सिस के लिए जो यूनिट वेक्टर होता है वो होता है के कैप। यानी अगर मैं इस डायरेक्शन में जा रहा हूं तो एक्स एक्सिस की डायरेक्शन, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की डायरेक्शन को मैं क्या बोलूंगा, I cap. Negative X axis की तरफ जा रहा हूं तो क्या आएगा फिर, minus I cap. Positive Y में जा रहा हूं तो plus J cap, negative Y में जा रहा हूं, नीचे जा रहा हूं, minus J cap. Positive X plus I, negative X minus I, positive Y plus J, negative Y minus J, positive Z plus K, negative Z minus K. तो यहां से अब ये आई कैप, जे कैप, के कैप क्या ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ये यूनिट वेक्टर को, कैप है, आई कैप क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, unit vector. Unit vector in direction of positive X axis is I cap, unit vector in direction of positive Y axis is J cap. तो अगर मैं लिखूं unit vector in direction of positive X axis, that is I cap. Unit vector in direction of positive y axis is j cap, and unit vector in direction of positive z axis is k cap. तो अब अगर मैं इसको वेक्टर की फॉर्म में लिखता तो मैं कैसे लिखता, किसको भाई, वेलोसिटी को मैं ऐसे नहीं लिखता, कैसे लिखता, यहां पर वापस आते हैं। अगर मुझे मान लो वेक्टर लिखना है ए वेक्टर, तो मैं कैसे लिखता, A cap is equal to A vector upon उसका मैग्नीट्यूड, इसको इधर ले जाओ तो A vector is equal to magnitude of A into A cap. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। A vector is equal to magnitude of A into A cap. मतलब क्या है समझते हैं, किसी भी वेक्टर को हम, वेक्टर के पास दो ही चीज है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। तो किसी भी वेक्टर को मैं मैग्नीट्यूड इंटू डायरेक्शन की फॉर्म में लिख सकता हूं। मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर, ये ए वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये ए वेक्टर के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और ये यूनिट वेक्टर है, ये डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, डायरेक्शन दे रहा है, क्योंकि मैग्नीट्यूड तो वन है, वन को मल्टीप्लाई करोगे किसी भी नंबर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ये सिर्फ डायरेक्शन दे रहा है। इसका मतलब अगर मुझे वेलोसिटी वेक्टर लिखना होता तो वेलोसिटी वेक्टर को मैं लिखता कि भाई मेरी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, तो वेलोसिटी का magnitude into v cap, unit vector in direction of velocity. मतलब दोबारा से समझते हैं, मैंने क्या बोला था स्टार्टिंग में कि भाई मैं जा रहा हूँ पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ 2 मीटर पर सेकंड से। तो अब मैं आपसे पूछता कि बताओ भाई मेरी वेलोसिटी वेक्टर कितना होगा, तो आप बोलते कि सर वेलोसिटी वेक्टर, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कितना है, मैग्नीट्यूड 2 मीटर पर सेकंड। कौन सी डायरेक्शन, वी कैप, वेलोसिटी की डायरेक्शन कौन सी डायरेक्शन में जा रहा हूँ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस। तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस का मतलब प्लस का आई कैप। तो जो वेलोसिटी वेक्टर हुआ वो हुआ मेरा 2 आई के मीटर पर सेकेंड। यानी हम इस तरह से यूनिट वेक्टर का यूज करके हम वेक्टर, वेक्टर की फॉर्म में किसी भी वेलोसिटी को, स्पीड वेलोसिटी को डिनोट कर सकते हैं। एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। तो यूनिट वेक्टर की अगर हम बात करें तो यूनिट वेक्टर अभी हमने समझा कि यूनिट वेक्टर होता क्या है, वेक्टर अपॉन उसका मैग्नीट्यूड। यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड हमेशा 1 होगा, सिर्फ डायरेक्शन देगा। एक और important point, unit vector, unit vector is a dimensionless, unit vector is a dimensionless and unitless vector और क्वांटिटी। तो ये डायमेंशनलेस होता है और यूनिटलेस होता है। अब जैसे मान लो कि एक सिंपल सा एग्जांपल है बिल्कुल, ये ओ है, ओरिजिन है, ये एक्स एक्सिस हो गई, ये वाई एक्सिस हो गई, ये ओ, ये पॉइंट, ये ए पॉइंट और ये बी पॉइंट। तो पहले मैं ओ से चल के ए पे आया, कितना चला, 2 मीटर। फिर मैं ए से चल के बी पर आया, कितना चला, 3 मीटर। तो ये वाला वेक्टर कौन सा वेक्टर हो गया, ओ ए वेक्टर। ये वाला वेक्टर कौन सा हो गया, O B vector, sorry A B vector. और ये वाला वेक्टर कौन सा हो गया, ओ बी वेक्टर। तो मुझे रिप्रेजेंट करना है O A vector, O B vector and A B vector. मुझे लिखना है ओ ए वेक्टर कितना होगा, ओ बी वेक्टर कितना होगा और ए बी वेक्टर कितना होगा। तो अभी मैंने बताया कि किसी भी वेक्टर को कैसे लिख सकते हो, वेक्टर होता है उसका मैग्नीट्यूड इनटू डायरेक्शन। तो अगर मैं ओ ए की बात करूँगा तो मैग्नीट्यूड कितना है, दैट इज 2, और डायरेक्शन कौन सी है ओ ए की, आई कैप, तो दैट इज 2 आई कैप। अगर मैं बात कर रहा हूँ ए बी की, बिल्कुल सिंपल है, ए बी, ए से बी ऊपर की तरफ, मैग्नीट्यूड कितना, कितना चले, तीन, 3 मीटर। डायरेक्शन कौन सी, प्लस जे कैप।
अगला पॉइंट, ओबी की अगर बात करें तो ओबी के लिए OA vector, OB vector and AB vector, तो ये vector addition law से हम ये बोल सकते हैं कि जो ओबी वेक्टर होगा that is equals to OA vector plus AB vector, and OA vector is two I K, AB vector is three J K. तो ओबी वेक्टर किसके बराबर हो जाएगा? ओबी वेक्टर हो जाएगा that is two I cap plus three J K. यानी अगर मुझे एबी वेक्टर पता है, ओबी वेक्टर पता है, ओए वेक्टर पता है, एबी वेक्टर पता है, तो मैं ओबी वेक्टर को कैलकुलेट कर सकता हूं। तो एक तरह से ये रिजल्टेंट वेक्टर आ गया। तो अगर मैं आपसे ऐसे भी पूछता कि पहले मैं दो मीटर चला फिर तीन मीटर चला, तो बताओ डिस्प्लेसमेंट को वेक्टर फॉर्म में लिखो, तो आंसर आता है आपके पास कि जो A B vector O B vector होगा, जो नेट डिस्प्लेसमेंट होगा वो होगा two I K plus three J K.